एक आर्टिस्ट हमेशे दो चीजों के लिए स्ट्रगल करता है दोस्तों पहली चीज है पैसा और दूसरी चीज है नाम ये दो चीजों के लिए ताउमर आर्टिस्ट को स्ट्रगल करना पड़ता है संगर्श करना पड़ता है वो खोशता है इदर उदर तलाश में भागता है कहीं से उसको नौकरी लग जाए कहीं से जॉब लग जाए कहीं से पैसा आ जाए कहीं से थोड़ा सा नाम कमा ले लेकिन इसकी वो बहुत जादा मेहनत करता है लेकिन मेहनत करने के बाद भी उसे कुछ नहीं मिलता है नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल अजय मीना पर आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि आर्टिस्ट जो स्ट्रगल इतना कर रहा है आखिर कब तक उसे इतना स्ट्रगल करना पड़ेगा कब तक वो पैसे के लिए दौलत के लिए शौरत के लिए भटकता रहेगा कभी ना कभी तो इस चीज का अंत आएगा कभी ना कभी तो वो दिन आएगा जिस दिन पेरेंट्स कभी भी अपने बच्चों को इस फिल्ड में जाने से नहीं रोकेंगे कभी यह नहीं कहेंगे कि आर्ट को चूस मत करो तुम कि यदी तुम आर्ट को चूस करोगे तो तुमारा future बरबाद हो सकता है आर्ट को मत चूस करो इसमें आपका future नहीं है इसमें पैसा नहीं है आपको struggle करना पढ़ता है जिन्दिगी बर दोस्तो एक चीज हमें समझनी पड़ेगी आर्टिस्ट को यहाँ पर हम खोशते हैं कि कोई हमें सपोर्ट कर दे, कोई हमें सहारा दे दे, कोई आसमान से कोई ऐसा बंदा है जो कि हमें मतलब चमतकार कर दे, कुछ हमारी जिंदगी बना दे हमें इचीज समझनी पढ़ेगी कि artist को यहाँ पर आज के टाइम पर कोई support नहीं करेगा artist खुद ही एक ऐसा व्यक्ति है जो खुद को support कर सकता है जी हां दूस्तों इस समस्या का एक ही समादान है एक मात्र समाधान है जो कि जिसमें सब लोग काम कर रहे हैं आज के टाइम पर, हम देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी संस्ताय हैं, बहुत सारी ऐसी ओर्गनाइजेशन बन चुकी हैं, जिनका अल्टीमेट एम एक ही है, कि सभी आर्टिस्ट को युनाइट कर दिया जाए, अर्थ सब को एक जुट हो जाना चीए, यही सॉलिशन है जो कि आप लोग को आपकी जिंदगी बनाएगा, जब तक आर्टिस्ट अलग-अलग है उसकी कोई उखात नहीं, लेकिन अगर मिल जाएगा, तो बहुत बड़ी पावर हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, एक आर्टिस्ट, ए हमें एक चीज़ समझनी होगी, कि जब तक हम मिल नहीं जाएंगे, तब तक हमारा सायता कोई नहीं कर सकता, हम लोग ही हैं, जो कि खुद को सपोर्ट कर सकते हैं, यह तो फिलोसोपिकल बात हो गई, प्रैक्टिकली हम ऐसा क्या कर सकते हैं, जिससे वास्तब में ये बात हम स सकते हैं, बहुत सारी चीज़े की जा सकते हैं, बहुत सारी possibilities होती हैं, इन numerous possibilities में से एक possibility मैं आपको practically explain करके बताता हूँ, with example, जैसे एक बहुत ही बड़ा social platform हमारे सामने है YouTube, YouTube का एक example हम लेते हैं, बहुत बड़ा platform है, जो भी अपना talent आज कल जिसको share करना होता है, वो YouTube पे share करता है, YouTube मान लीजे किसी को मेंदी के डिजाइन सिखाने है YouTube पे videos डाल देता है, किसी को मान लीजे कोई अध्यापक है Ghanit का teacher है, वो YouTube पे videos डालता है, मान लीजे किसी का कोई talent है, singing का talent है, video बना करके YouTube डाला हजारों लोगों तक पहुन पहुँच गया, it is a very huge platform, अगर कोई भी talent है आपके अंदर, आप उसे share कर सकते हो YouTube पे, लेकिन YouTube भी एक ऐसा platform है जो कि time मांगता है, जिसमें आपको महनत करनी होती है, hard work करना होता है, sacrifice करना होता है, time देना पड़ता है, तब जाकर के वहाँ सफलता मिलती है, लेकिन अगर मान लीजे, इसी एक basic principle को हमने YouTube पे apply किया कि यह मिलकर के काम करते है YouTube चैनल पे, मिलकर के काम YouTube चैनल पे हम करते हैं, तो क्या होगा, तो 5-minute craft जैसे बहुत ही बड़े channels create होते हैं, जब unite होकर के काम किये जाता है, तो 5-minute craft जैसे बहुत बड़े extreme level के बड़े YouTube channels create किये जाते हैं, T-series का जनम होता है, 5-minute craft का जनम होता है T-Series सब जानते हैं 5 minute craft सब जानते हैं अभी बात ये उट करके आती है कि 5 minute craft जो YouTube चैनल है या जो T-Series नाम का YouTube चैनल है यह कि एक बंदे का चैनल है कि पूरे गुरुप का चैनल है आप खुद से अपना दिमाग लगाईएगा फाइब मिनट क्राफ्ट पे एक बंदा वीडियो बनाता है या फिर पूरा गुरूप बनाता है या एक बंदा बनाता है T-Series पे आप किसी एक नया ककर के गाने सुनते हो या फिर और लोगों के भी आर्टिस्ट के गाने आप सुनते हो सिंपल सी बात है अब लोगों को आपको समझ में आ रहा है कि भाई गुरूप में काम करने से वर्ल्ट का नंबर वन चैनल जैसे की T-Series पूरी दुनिया का नंबर वन चैनल है 5-Minute Craft poع-top के उपर level के चैनल पर आता है अब गुरूप में काम करने से क्या होता है यूट्यूब का एक principle है कि आपको regular content बनाना पड़ता है, रोज content डालना पड़ता है, रोज quality content upload करना होता है बहुत महनत का बहुत ज़ादा पसीना भादेने वाला काम होता है और बहुत महनत के बाद भी सफलता मिले ना मिले गैरेंटी नहीं है स्ट्रगल करता है आर्टिस्ट यूट्यूब पे भी चैनल नहीं चलते हैं लेकिन अगर हम क्या करें ग्रूप में वर्क करेंगे तो क्या होगा एवरी डे कोई डिफरेंट आर्टिस्ट कंटेंट डालता है आज मान लिजिए एक आर्टिस्ट ने कंटेंट डाला कल कोई दूसरा डालेगा, परसो कोई तीसरा डालेगा, उसके बाद कोई चौथा डालेगा ये regular basis पे content डलते रहेंगे, regular basis पे videos अपलोड होते रहेंगे और एक time ऐसा आएगा कि कोई ना कोई एक या दो वीडियो ऐसे होंगे जो कि viral हो जाएंगे जो कि millions में cross हो जाएंगे, और वो एक दिन हमारे channel की काया पलटने के लिए काफी होगा तो ऐसा कौन से channel सभी currently artist लोगों के लिए बनाए गए है, group के channel बनाए गए है जिस पे आप काम करके वहाँ से benefit उठा सकते हो, अब आपको नया channel बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि खुद से फिर से नया channel बनाए है, खुद से वहाँ पे मैनत करें, नहीं, आपको मौका दिया जा रहा है एक already बने बनाए channel पे एक already खुली खुला दुकान पे आप काम करेंगे और वहाँ से आप अपना फायदा उठा सकते हैं यूट्यूब चैनल इंडियन आर्ट फेडरेशन को महज तीन महीने पहले create किया गया है पूरी आर्टिस्ट कम्यूनिटी के लिए इसके अलावा यूट्यूब चैनल के अलावा Facebook पेज इंडियन आर्ट फेडरेशन यहाँ पे भी आप लोग को मौका मिलता है अपने टैलेंट को content को share करने के लिए यहाँ पर आपके अलावा और भी talented artist मौझूद है जो कि अपने वीडियो को upload करते हैं मिलकर के काम करेंगे definitely आप लोग को सफलता मिलेगी एक right guidance के अंदर एक right approach अगर आप रखते हो तो सफलता आपको जल से जल मिलती है कम मेहनत में मिलती है अब भी करना क्या है जिन लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक जहला है अब आपको ultimate solution पता चल चुका है अब पहला कतम कहां आपको किस दिशा में उठाना है सबसे पहले आप क्या करेंगे आप Indian Art Federation Facebook पेज को follow कर लेंगे Facebook पेज सब जानते हैं क्या होता है Facebook पे pages बनाए गए है उन में से एक page का नाम है Indian Art Federation अर्थ का logo बना हुआ है IAF लिखा हुआ है उसको follow कर लिजी आप ठीके जी Facebook page भी है Facebook group भी है Indian Art Federation के नाम से आप उन्हें follow कर ले Indian Art Federation follow करने के बाद आपको इंतजार करना होगा इनकी painting परतियों किता का हर महीने every month ये painting contest का आयोजन करते हैं उन painting competitions में जो best perform करता है उनी को ही मौका मिलता है इनकी team join करने का जो की group मैंने आपको बताया था कि group में जो लोग काम करते हैं जो लोग फायदा उठाते हैं वो group में era-gara artist join नहीं करता है केवल और केवल अच्छे artist join करते हैं talented artist join करते हैं और उनका chain कैसे होता है painting competition में भाग ले करके परफॉर्म करने के बाद जो बेस्ट परफॉर्मर्स निकलते हैं उनका यहां सेलेक्शन होता है धन्यवाद दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अजय होता है